दुश्मन का काल आसमान में। भारतीय वायुसेना की ऐसी ताकत जो हर हिंदुस्तानी का सीना गर्व से चौड़ा कर देगी, क्योंकि ये लड़ाका करतब नहीं करामात करता है। जमीन हो, आसमान हो या फिर पाताल की गहराई, दुश्मन कहीं भी छिपा हो, इस लड़ाके से बचना मुश्किल है, क्योंकि उसका सफाया करने में हर तरह से माहिर है ये जाबाज। नाम है अपाचे। भारत को इस अटैक हेलीकॉप्टर की पहली खेप में चार चॉपर मिल गए हैं। अमेरिकी कंपनी बोइंग की ओर से तैयार किए गए इन हेलीकॉप्टर्स को अटैकिंग के मामले में सबसे मारक माना जाता है। भारत ने बोइंग कंपनी से बाईस A H sixty four E Apache attack helicopters खरीदने का करार किया था। इससे पहले मई में कंपनी ने भारत को एरिजोना में पहला अपाचे हेलीकॉप्टर सौंपा था। अब उस हेलीकॉप्टर समेत चार विमान भारत आ पहुंचे हैं। खुद कंपनी ने हेलीकॉप्टर्स के भारत पहुंचने की पुष्टि की है। इस हेलीकॉप्टर के वायुसेना के बेड़े में शामिल होने से भारत की दुश्मन के घर में घुसकर मार करने की क्षमता और बढ़ी है। अमेरिकी कंपनी का A H sixty four Apache दुनिया भर में मल्टी रोल युद्धक हेलीकॉप्टर के तौर पर जाना जाता है। इसे लंबे समय से अमेरिकी सेना में इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन अब इसका इस्तेमाल करने वाले देशों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। दुनिया भर में कंपनी ने अब तक इक्कीस सौ अपाचे हेलीकॉप्टर्स की सप्लाई की है। अमेरिकी सेना ने पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में इस हेलीकॉप्टर को अपने बेड़े में शामिल किया था। दुनिया का ये सबसे आधुनिक और बेहद खतरनाक हेलीकॉप्टर है। ये जब निशाने पर लपकता है तो दुश्मन अपने होशो हवाश खो बैठता है। वार चाहे हवा से जमीन पर करना हो या हवा से हवा में, ये हर तरह के हथियारों से लैस है। परवाह नहीं कि सामने दुश्मन हेलीकॉप्टर है, यू ए वी है या लड़ाकू जेट, ये एक साथ न केवल दो सौ छप्पन गतिशील निशानों पर नजर रख सकता है, बल्कि जरूरत पड़ी तो कहर बनकर टूट भी सकता है। तीन सौ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार, पांच सौ पचहत्तर किलोमीटर की रेंज, यानी तबाही का दूसरा नाम है अपाचे। इसमें दो General Electric T seven hundred turbo shaft engine है और आगे की तरफ एक सेंसर फिट है, जिसकी वजह से ये रात के अंधेरे में भी उड़ान भर सकता है। तीन सौ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार के कारण ये दुश्मन के टैंकों के परखच्चे आसानी से उड़ा सकता है। इससे पी ओ के में आतंकी ठिकानों को आसानी से तबाह किया जा सकेगा। रक्षा विश्लेषकों का मानना है कि अपाचे युद्ध के समय गेम चेंजर की भूमिका निभा सकता है। अब तक खाड़ी युद्ध, इराक युद्ध और अफगानिस्तान में कई कारनामे दिखा चुका अमेरिका का ये जांबाज अब भारतीय आसमान की पहरेदारी करने वाला है। इजराइल भी लेबनान और गाजा पट्टी में अपने सैन्य ऑपरेशंस में इसी अटैक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करता रहा है। अपाचे पहला ऐसा हेलीकॉप्टर है जो भारतीय सेना में विशुद्ध रूप से हमले करने का काम करेगा।
भारतीय सेना रूस निर्मित एम आई थर्टी फाइव का इस्तेमाल वर्षों से कर रही है, लेकिन यह अब रिटायरमेंट के कगार पर है। अपाचे को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि दुश्मन की किलेबंदी को भेद कर और उसकी सीमा में घुसकर हमला करने में सक्षम है।